Hello students, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन भी दबा दीजिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस टाइम पर मिलते रहें। आज की वीडियो में हम Weaves का आगे का टॉपिक करेंगे। हमारा टॉपिक जो लास्ट वीडियो में हमने कवर किया था वो था weaving. लूम क्या होता है, लूम के कितने पार्ट्स होते हैं, कितने तरीके के लूम्स होते हैं, और हमने डिस्कस किया था कि कितने तरीके के मोशंस होते हैं एक लूम में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Weaves कितने तरीके की होती हैं। इस वीडियो में हम basic weaves पूरे तरीके से डिस्कस कर लेंगे, मतलब कम्प्लीटली उनके बारे में जान लेंगे, और नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे फैंसी Weaves के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। Interlacement of warp and weft yarn. जब हम वॉर्प और वेफ्ट यार्न के बारे में तो आपको पता चल ही गया होगा, जिनको नहीं पता है वो लास्ट वीडियो जाकर के चेक कर सकते हैं कि वॉर्प यार्न क्या होता है, वेफ्ट यार्न क्या होता है। वैसे मैं बता दूं, वॉर्प यार्न जो है वो लेंथ वाइज यार्न होते हैं और वेफ्ट यार्न जो हैं वो क्रॉस वाइज डलते हैं। ठीक है, तो जो इंटरलेसमेंट होती है ना वॉर्प यार्न की और वेफ्ट यार्न की, वो जो डिज़ाइन को प्रोड्यूस करती है उनको हम Weaves कहते हैं। ठीक है, वेरियस फैक्टर्स जैसे कि नंबर ऑफ हार्नेसेस के कितनी नंबर ऑफ हार्नेसेस हमने यूज़ की हैं, किस तरीके का थ्रेडिंग पैटर्न है हमारा वॉर्प यार्न का जो हील्ड में से जा रहा है, और कितने नंबर ऑफ पिक्स हैं। पिक्स किनको कहते हैं? वेफ्ट यार्न को कहते हैं। कितने नंबर ऑफ पिक्स या वेफ्ट यार्न हमने यूज़ किए हैं इंटरलेसमेंट में, और किस तरीके से हमारा लिफ्टिंग प्लान है हार्नेस का, ये सारी चीज़ें रेगुलेट होती हैं ऑब्टेन करने के लिए वैरायटी Of Weaves को। अब जिनको ये नहीं पता कि हील्स क्या होती हैं, पिक्स क्या होते हैं, एंड्स क्या होते हैं और लूम्स के बेसिक पार्ट्स नहीं पता हैं, तो आप लास्ट वीडियो चेक कीजिए, उसके बाद ही आपको Weaves के टाइप समझ में आएंगे। तो यहाँ पे इनका कहने का मतलब ये है कि जब आपको बहुत सारे वैरायटी Of Weaves को प्रोड्यूस करना है तो वहाँ पे कुछ चीज़ें मैटर करती हैं। एक तो ये होती है कि आपने कितने नंबर ऑफ हार्नेसेस यूज़ किए हैं, क्योंकि हमने देखा था कि एक बेसिक लूम में दो ही हार्नेस होती हैं, लेकिन अलग अलग Weaves को प्रोड्यूस करने के लिए हमें बहुत सारी हार्नेसेस चाहिए होती हैं। इवन हमें थर्टी टू फोर्टी हार्नेसेस भी चाहिए होती हैं। अब वो अलग अलग तरीके के लूम्स होते हैं जो हम अभी आगे भी हर एक वीव को किस तरीके से बनाया जाता है उसमें देखेंगे। एक तो हमने बेसिक लूम्स कितने तरीके के होते हैं वो तो हमने लास्ट वीडियो में देख लिए थे एक नॉर्मल लेवल पे, लेकिन जो basic weaves हैं और जो फैंसी Weaves हैं उनमें भी अलग अलग तरीके के लूम्स हम इस्तेमाल करते हैं, वो हम इस वीडियो में देखेंगे और आने वाली वीडियो में भी हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे यह है कि आप किस तरीके के वैरायटी Of Weaves को प्रोड्यूस करना चाहते हो वो सारी चीज़ें इन चीज़ों पे डिपेंड करती हैं कि किस तरीके से आपने वेफ्ट यार्न को वॉर्प यार्न के साथ में इंटरलेस किया है, किस तरीके से आपका लिफ्टिंग प्लान है कि आपने पहले कौन सी हार्नेस को उठाया है और फिर सेकंड टाइम में कौन सी हार्नेस को उठाया है।
तो ब्रॉडली ये क्लासिफाई होते हैं, Weaves दो तरीके की होती हैं, basic weaves and fancy weaves. Fancy weaves को हम डेकोरेटिव Weaves भी कहते हैं। यहाँ पे आप क्लासिफिकेशन देख सकते हो, एक है बेसिक वीव और एक है फैंसी वीव। फैंसी वीव का दूसरा नाम है डेकोरेटिव वीव। अब basic weaves कितने तरीके की होती हैं? Basic weaves में सबसे पहली वीव होती है प्लेन वीव। प्लेन वीव भी दो तरीके की होती है, एक होती है रिब वीव और एक होती है बास्केट वीव। ठीक है, उसके बाद दूसरे तरीके की जो बेसिक वीव है वो है ट्विल वीव। ट्विल वीव भी दो तरीके की होती है, regular twill weave and irregular twill weave. उसके बाद जो थर्ड नंबर है वो है सैटन वीव और चौथे नंबर की बेसिक वीव होती है सटीन वीव। ठीक है, उसके बाद में फैंसी या डेकोरेटिव Weaves कितने तरीके के होते हैं? तो फैंसी या डेकोरेटिव Weaves होते हैं डॉबी वीव, दूसरे नंबर पे होती है जेकार्ड वीव, और जेकार्ड वीव में के बाद उसके बाद एक और टाइप है जहाँ पे ये डिवाइड होती हैं फैंसी या decorative weave, surface figure weave होती हैं ये, जिसमें spot, swivel and lappet weave आती हैं। उसके बाद में पाइल Weaves होती हैं जिसके अंदर दो तरीके की आती हैं, weft pile weave and warp pile weave. जो वॉर्प पाइल वीव होती है उसके अंदर कट एंड अनकट दो तरीके की पाइल Weaves होती हैं। उसके बाद में हमारे पास आएगी लीनो वीव और उसके बाद में होती है डबल वीव। इन सबको हम अच्छे से डिस्कस करेंगे अब। तो चलिए सबसे पहले इस वीडियो में हम basic weaves के बारे में जानते हैं। Point paper diagrams are representation of a weave in a two D form. आपको कभी क्लासरूम में आपने, अगर आपके पास होम साइंस होगी तभी आप ये सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, तो आपने क्लासरूम में uh, कभी पेपर पॉइंट डायग्राम्स बनाए होंगे Weaves के, जहाँ पे हम ग्राफ पेपर यूज़ करके इनको बनाते हैं। तो जब हम ग्राफ पेपर पे कोई भी वीव बना रहे हैं तो वो टू डी फॉर्म में होती है, वो कभी भी थ्री डी फॉर्म में नहीं होती है। थ्री डी फॉर्म में वो वीव होती है जो हम प्रॉपरली weaving करते हैं, जो हमारे हाथ में पूरा weaving का सैंपल होता है, वीव का सैंपल होता है, वो थ्री डी फॉर्म में होता है। और जो पॉइंट पेपर डायग्राम होता है वो टू डी फॉर्म में होता है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, याद रखने वाली है। सॉरी, uh, हाँ, ग्राफ पेपर्स जो हैं हम उनको यूज़ कर सकते हैं, स्टूडेंट्स के द्वारा ही वो यूज़ किए जाते हैं। And these can be made on a plain paper. हम इसको प्लेन पेपर पे भी बना सकते हैं, ऐसा नहीं है कि हमें सिर्फ ग्राफ पेपर ही चाहिए। आप नंबर ऑफ वॉर्प और नंबर ऑफ वेफ्ट बॉक्सेस देख लीजिए आपको कितने चाहिए, उसके हिसाब से आप पेंसिल स्केल को यूज़ करके अपने प्लेन पेपर पे भी बना सकते हैं। एक vertical horizontal framework of lines को यूज़ करके, जो वर्टिकल लाइंस होती हैं वो डिपिक्ट करती हैं वॉर्प को एंड हॉरिजॉन्टल लाइंस डिपिक्ट करती हैं वेफ्ट को। अब यहाँ पे आप देखो ये चीज़ है, ये है वॉर्प और ऐसे क्रॉस वाइव में जिसको हॉरिजॉन्टल भी बोलते हैं ये है वेफ्ट।
In order to represent warp as being above the weft, the square is shaded. जब हमें ये चीज़ दिखानी होती है ना कि वार्प जो है वो वेफ्ट के ऊपर है, तब हम इस वार्प यार्न को क्या करेंगे, शेड कर देंगे। ब्लैंक स्क्वायर यहाँ पे सिग्निफाई कर रहा है, जो खाली डब्बा है वो ये बता रहा है कि ये वेफ्ट यार्न है। Blank square signifies that weft has been placed over the warp in that interlacement. यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे पहले हमने वार्प यार्न ऊपर रखा है जो शेडेड पोर्शन है, उसके बाद में हमारा वेफ्ट यार्न ऊपर आ जाएगा जो अनशेडेड पोर्शन है। इस तरीके से ये कंटिन्यूटी में वीव चलती रहती हैं। Let us go back to the example discuss in the simple handloom model में जो हमने एग्जाम्पल देखा था, फर्स्ट हार्नेस हमने उठाई थी जो कि odd number of warp yarns के साथ थी। पिक्स थे या वेफ्ट यार्न्स जो थे वो दूसरे, वो किस में थे, प्लेस हो रहे थे शेड में, राइट। एंड हम बीटिंग अप कर रहे थे किससे, रीड से। तो जो पॉइंट पेपर डायरेक्शन है फर्स्ट पिक की वो आपको इस फिगर में शो की हुई है, जो 11.4 फिगर आपको दिख रही है। In this manner if you keep representing the weave तो आपके पास में पॉइंट पेपर डायग्राम आ जाएगा। अब आप क्या करेंगे, आपने फर्स्ट शेड किया, दूसरा अनशेड किया, थर्ड शेडेड पोर्शन है, उसके बाद में जब आप सेकंड कॉलम में जाओगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इस रो में क्या होगा, जो फर्स्ट पॉइंट है वो आपका अनशेडेड पोर्शन रहेगा, सेकंड शेड हो जाएगा, थर्ड अनशेडेड रहेगा। इस तरीके से आपके पास में जब आप इसको कंप्लीट कर लोगे तो आपके पास में पॉइंट पेपर डायग्राम बन के आ जाएगा। और यहाँ पे जो हमने बात की थी कि हमने पहली हार्नेस में ऑड नंबर ऑफ यार्न्स लिए, दूसरी हार्नेस में इवन नंबर ऑफ यार्न्स लिए, तो और शेड बनाया जब एक हार्नेस लिफ्ट हुई और फिर बीटिंग की रीड से, तो ये सारा आप लास्ट वीडियो में जाकर के चेक कर सकते हो, उसमें डिटेल में आपको बताया हुआ है। अब क्या है, रिपीट इज़ द एरिया. जब हम इस चीज़ को रिपीट करेंगे ना, जो हम शेडेड अनशेडेड वाली बात कर रहे थे ऑफ द पॉइंट पेपर, ये डिपिक्ट करेगा सीड को एंटायर वीव की। It is often marked on the point paper diagram with dark outline से हम इसको मार्क करते हैं। अगर हम इस पीस को रिप्लिकेट करेंगे, इसका डुप्लीकेशन करेंगे, तो it would yield a bigger representation, ये बनता जाएगा वीव का। नंबर ऑफ टाइम्स एक पिक को जब आप पास करोगे, मतलब वेफ्ट यार्न को आप पास करोगे रिपीट इक्वल में से, तो नंबर ऑफ हार्नेस भी रिक्वायर्ड उसके हिसाब से ही होंगी इसको बनाने के लिए। Along with the discussion of weaves, point paper diagrams जो हैं will be given for basic weaves के लिए भी हम पॉइंट पेपर डायग्राम्स को यूज़ करते हैं स्कीमेटिक डायग्राम्स के रूप में। Will be use to describe fancy weaves. जो हमारे basic weaves हैं उसके लिए हम पॉइंट पेपर डायग्राम यूज़ करते हैं, जो हमारे फैंसी या डेकोरेटिव weaves हैं उसके लिए हम स्कीमेटिक डायग्राम्स बनाते हैं, जो हम आगे देखेंगे।
For the sake of ease of understanding, आसानी से समझने के लिए some basic weaves are discussed in points. कुछ basic weaves को यहाँ पे अभी अभी आप आगे देखेंगे कि पॉइंट्स में डिस्कस किया हुआ है। These cover the number of harnesses कितने यूज़ किए, इंटरलेसमेंट पैटर्न क्या था, स्पेशल फीचर्स एंड एग्जाम्पल्स के रूप में हम हमारे सामने बताए गए हैं, अभी हम पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं basic weaves. सबसे पहले बेसिक वीव का पहला जो कैटेगरी है या डिवीजन है वो है प्लेन वीव। अब प्लेन वीव क्या है? प्लेन वीव के तो नाम से ही पता चल रहा है कि ये एक सिंपल वीव है और इनएक्सपेंसिव वीव है। सबसे सस्ती वीव होती है ये और सिंपलेस्ट वीव होती है। और इस वीव में हमें सिर्फ दो हार्नेसेस ही चाहिए होते हैं, एक अप करना है, लिफ्ट अप करना है और एक लिफ्ट डाउन करना है। दो हार्नेसेस ही हमें चाहिए होते हैं। एक सिंपल लूम इसका एग्जाम्पल हो सकता है जो हमने लास्ट वीडियो में कवर किया था। जो वेफ्ट यार्न है गोज अंडर एंड ओवर जाता है वार्प यार्न के across the width of the fabric. जो हमने अभी पॉइंट पेपर डायग्राम देखा था प्लेन बेसिक वीव का, वही प्लेन वीव है। फिर आप इसको रिप्रेजेंट कर सकते हो एक सिंबल से, one into one symbol use करके। एग्जाम्पल्स प्लेन वीव के हैं ऑर्गेंडी एंड मसलिन का कपड़ा, cambric, poplin, flannel and canvas, ये इसके एग्जाम्पल्स हैं। पॉइंट पेपर डायग्राम यहाँ पे आपको शो किया हुआ है। The plane weave के दो वेरिएशंस हैं, रिब एंड बास्केट वीव। अब रिब वीव के बारे में जानते हैं कि रिब वीव होती क्या है। Instead of a single yarn, अब जब आपने प्लेन वीव यूज़ की थी तो आपने एक शेड किया था, एक अनशेड किया था, बट रिब वीव में क्या हो जाता है, दो शेड होते हैं, दो अनशेड होते हैं, फिर दो शेड होते हैं, दो अनशेड होते हैं। तो instead of a single yarn यहाँ पे हम ग्रुप ऑफ यार्न्स को यूज़ करते हैं। ये ए और बी जो हैं ये डिपिक्ट कर रहे हैं रिब वीव को, जो हम हर एक डायरेक्शन में, अलग अलग डायरेक्शन में प्रोड्यूस कर रहे हैं। ये आप नोट कर सकते हो कि वेफ्ट रिब वीव जो है वो ऑब्टेन हो रही है ग्रुपिंग ऑफ वार्प यार्न से। जब आप इन वार्प यार्न्स की ग्रुपिंग कर रहे हो, दो वार्प यार्न है, फिर वेफ्ट यार्न है, फिर वार्प यार्न है, फिर वेफ्ट यार्न है, तो ये आपकी कौन सी वीव बन रही है, ये वेफ्ट रिब वीव बन रही है। जहाँ पे ग्रुपिंग ऑफ वार्प यार्न्स होती हैं वो वेफ्ट रिब वीव बनाती है, और जहाँ पे ग्रुपिंग ऑफ वेफ्ट यार्न हो रहा है वो, आ, वो बनाती है वार्प रिब वीव। ये चीज़ आपको याद रखनी पड़ेगी, ये थोड़ी कंफ्यूजिंग है, बट जहाँ पे ग्रुपिंग हो रही है वार्प यार्न्स की वो बना रही है वेफ्ट रिब वीव, और जहाँ पे ग्रुपिंग हो रही है वेफ्ट यार्न्स की वो बना रहे हैं warp rib weave. Sometimes grouped yarns जो हैं वो सिंगल यार्न के द्वारा भी फॉलो होते हैं। उसमें क्या होता है, दो वार्प यार्न हो गए, एक वेफ्ट यार्न हो गया, फिर दो वार्प यार्न हो गए, एक वेफ्ट यार्न हो गया। तो जब ऐसी चीज़ की जाती है, इस तरीके से weaving की जाती है, तो रिजल्टेड वीव को हम स्ट्रिप्ड डिमिटी बोलते हैं।
और उसको हम क्रॉस बार डिमिटी भी बोलते हैं। क्रॉस बार डिमिटी जो है वो प्रोड्यूस की जाती है group of yarns and single yarns दोनों ही वॉर्प और वेफ्ट डायरेक्शन में। रिजल्टिंग फैब्रिक जो है वो बहुत ज़्यादा प्लीजिंग होता है और कॉमनली हम उसको अपैरल में भी यूज़ करते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हो ये स्ट्रिप्ड डिमिटी है जहाँ पे हमने दो वॉर्प किए, एक वेफ्ट किया, फिर एक वॉर्प किया, एक वेफ्ट किया। तो यही है कि ये वॉर्प और वेफ्ट दोनों डायरेक्शन में भी हो सकती हैं, एक सिंगल डायरेक्शन में भी हो सकती हैं। ये है हमारी क्रॉस बार डिमिटी। उसके बाद बात करते हैं here's a tip for making point paper diagram. यहाँ पे एक टिप दी गई है कि first make the skeletal structure carefully. आप स्केलेटल स्ट्रक्चर बना लीजिए और फिर आप इंटरलेसमेंट शो कीजिए वन इंटू वन फार्मूला से, तो आपके पास में रिब वीव बन के आ जाएगी जो स्ट्रिप डिमिटी की है या क्रॉस बार डिमिटी की है। अब हमारे पास जो दूसरा टाइप है बेसिक वीव का वो है basket weave. Fabric design resemble करता है फैमिलियर पैटर्न को। बास्केट वीव में क्या होता है, जैसे चेस बोर्ड का या चेक का पैटर्न होता है ना, वही पैटर्न सेम बास्केट वीव में होता है। यहाँ पे इक्वल साइज और ऑफ स्क्वायर्स होते हैं। दो या दो से ज़्यादा वॉर्प यार्न यहाँ पे इंटरलेस होते हैं एक या एक से ज़्यादा फिलिंग यार्न से। अब यहाँ पे पिक्स, फिलिंग यार्न और वेफ्ट यार्न एक ही बात है और एंड्स और जो हमारे वॉर्प यार्न होते हैं वो एक ही बात होती है। इस चीज़ को भी ध्यान में रखना पड़ेगा। जो फैब्रिक है यहाँ पे जो बास्केट वीव से फैब्रिक प्रोड्यूस किया जाता है वो काफ़ी फ्लेक्सिबल होता है, लूजली वुवन होता है और रिंकल रेजिस्टेंट होता है, उस पर रिंकल भी नहीं पड़ते हैं और वो कवरिंग और ड्रेपरी के लिए बहुत सूटेबल फैब्रिक है। जो विड्थ होती है कंबाइंड यार्न्स की किसी भी डायरेक्शन में वो इक्वल होती है कॉरस्पॉन्डिंग यार्न्स के दूसरे डायरेक्शन में। फार्मूला बास्केट वीव के लिए डिपिक्ट करता है कि हमने कितने number of warp yarns use किए और कितने number of weft yarn use किए एक सिंगल यूनिट में, उनका इंटरलेसमेंट कराया है। जो यार्न लाई करता है side by side and can even be count कर हम कर सकते हैं। यहाँ जो यार्न होते हैं ना वो साइड बाय साइड होते हैं और हम उनको नेकेड आई से भी काउंट कर सकते हैं। एग्जाम्पल्स हैं इसके हॉप सैकिंग जिसको जूट पैकेजिंग बैग्स बोलते हैं, ऑक्सफोर्ड एंड मॉन्क्स क्लोथ भी इसका एग्जाम्पल है। और यहाँ पे अभी जो आप डायग्राम देखने जा रहे हो उसमें three into two basket weave बताई गई है। तो ये है three into two basket weave. अब three into two basket weave है ये। यहाँ पे आप देख देख सकते हैं यहाँ पे थ्री इंटू टू कैसे है। यहाँ पे हमारे जो वॉर्प यार्न है लाइक वन टू थ्री है और ऊपर की तरफ जो ये जा रहा है यहाँ पे ओनली दो वेफ्ट यार्न ही कवर हुए हैं, तो ये three into two basket weave कहलाती है। अब बात करते हैं ट्विल वीव के बारे में।
अभी जो आप टेबल देखेंगे आगे वहाँ पे आपको ट्विल वीव का प्रॉपरली क्लासिफिकेशन भी देखने को मिलेगा। ब्रॉडली स्पीकिंग जो ट्विल वीव है वो दो पार्ट्स में वैसे कैटेगराइज होती है। रेगुलर ट्विल weaves होते हैं जो अनइंटरप्टेड डायगोनल लाइंस होती हैं, मतलब उसमें कोई भी डायगोनल लाइंस में ना इंटरप्शन नहीं होता, वहाँ पे सीधी सादी डायगोनल लाइंस होंगी face and back of the fabric पे। और दूसरी कैटेगरी होती है इररेगुलर ट्विल्स की। इररेगुलर ट्विल्स में क्या होता है, जो डायगोनल लाइंस होती हैं वो अपने पाथ को चेंज करती हैं और एक इंटरेस्टिंग इफेक्ट लेकर के आती हैं। रेगुलर ट्विल्स जो हैं वो सब क्लासिफाइड होते हैं उनके एंगल ऑफ डायगोनल के हिसाब से भी। जो एंगल है लाइक 45 डिग्री एंगल उसको रेगुलर या मीडियम ट्वेल्व बोलते हैं। 15 डिग्री एंगल जो होता है वो रिक्लाइनिंग ट्वेल्व कहलाती है और हायर या फिर 75 डिग्री एंगल या उससे हायर एंगल पे हम उसको स्टीप ट्वेल्व बोलते हैं। और दूसरे भी टर्म्स हैं जो अभी इस सेक्शन में हम एक्सप्लेन करेंगे, तो चलिए देखते हैं। अब हमारे पास में ट्वेल्व वीव का क्लासिफिकेशन है, ठीक है। तो अभी हमने देखा था reclining angle, normal twill and steep twill, ठीक है। तो वो मैं पीछे आपको लेकर के चलती हूँ, एंगल्स वापस देख लेते हैं। रेगुलर का 45 है और रिक्लाइनिंग का 50 है, स्टीप का 75 है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो आपकी रेगुलर और इरेगुलर ट्वेल्व दो पार्ट्स में आपकी ट्वेल्व weaves डिवाइडेड हैं। जो रेगुलर ट्वेल्व है वो और भी फर्दर उसका डिवीजन है। पहला है एंगल ऑफ डायगोनल लाइंस के हिसाब से। पहली है रिक्लाइनिंग ट्वेल्व जो 15 डिग्री एंगल पे होती है, नॉर्मल ट्वेल्व जो 45 डिग्री एंगल पे होती है और स्टीप ट्वेल्व जो 75 डिग्री अबव एंगल पे होती है। फिर है डायरेक्शन ऑफ डायगोनल लाइंस के हिसाब से। पहला था एंगल के हिसाब से कि डायगोनल लाइंस का क्या एंगल है, उसके हिसाब से कितने तरीके की ट्वेल्व होती हैं, reclining twill, normal twill and steep twill. उसके बाद है कि डायगोनल लाइंस का डायरेक्शन क्या है, right hand twill weave and left hand twill weave, दो तरीके की होती हैं। उसके बाद ट्वेल्व weaves डिवाइड होती हैं, रेगुलर ट्वेल्व वीव डिवाइड होती है इवननेस के हिसाब से कि कितनी इवननेस है फेस एंड बैक पे। ये डिवाइड होती है even face twill weave and uneven face twill weave. जो इवन फेस ट्वेल्व वीव होती है उसको हम रिवर्सिबल ट्वेल्व वीव बोलते हैं और जो अनइवन फेस ट्वेल्व वीव होती है उसको हम इरिवर्सिबल ट्वेल्व वीव बोलते हैं और वो वॉर्प या वेफ्ट फेस हो सकती है। अब हम बात करते हैं इरेगुलर ट्वेल्व वीव की। Irregular twill weave diamond twill, curve twill, zigzag twill, herringbone twill and pointed twill होती है। अब इनको हम थोड़ा सा आगे देखते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास में थोड़ा इसको और ज़्यादा इलेबोरेट करके देखते हैं। ये इम्पॉर्टेंट है कि हम इसके कुछ बेसिक करेक्टरिस्टिक्स भी जान लेते हैं। जो ट्वेल्व वीव होती है उसमें कम से कम तीन हार्नेसेस हमने हमें चाहिए। हमने बेसिक वीव के अंदर प्लेन वीव की बात की थी जिसमें हमें सिर्फ दो हार्नेस चाहिए थी अब जो हमारे पास में ट्विल वीव है उसमें हमारे पास कम से कम तीन हा, तीन हार्नेसेस एक लूम में होनी चाहिए। जो फिलिंग यार्न होता है वो इंटरलेस करता है more than one but not more than three warp yarns. एक फिलिंग यार्न एक यार्न से ज़्यादा यार्न के साथ में इंटरलेसमेंट कर सकता है, लेकिन तीन वॉर्प यार्न से ज़्यादा वॉर्प यार्न्स नहीं होने चाहिए। इन द नेक्स्ट पिकिंग जो वेफ्ट यार्न है वो मूव करता है, यहाँ पे ना लेडर डिज़ाइन बनता है, सीढ़ी जैसा डिज़ाइन बनता है, one step to the right और लेफ्ट जाता है और ये एक डायगोनल पैटर्न बनाता है। इन रेगुलर ट्विल जो ये है ये अनइंटरप्टेड रहता है, बट इरेगुलर ट्विल में ट्विल वीव में जो डायगोनल होता है ना वो चेंज हो जाता है, इंटरप्शन हो जाता है उसमें और वो काफ़ी इंटरेस्टिंग इफेक्ट्स को प्रोड्यूस करता है। जो फैब्रिक है ट्विल Weaves के साथ में वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव होते हैं, ड्यूरेबल होते हैं, स्ट्रॉन्ग होते हैं, टाइटली वूवन भी होते हैं। They do not get as dirty as plain weaves. ये प्लेन Weaves जितने जल्दी डर्टी हो जाते हैं उतने जल्दी हमारे ट्विल Weaves नहीं होते हैं, लेकिन अगर एक बारी ट्विल वीव के अंदर मिट्टी चली जाए या वो गंदा हो जाए तो उसको क्लीन करना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है। एग्जाम्पल्स जो है ट्विल वीव के वो हैं डेनिम में, डेनिम के कपड़े में, जीन्स में आपको ये ट्विल वीव देखने को मिल जाएगी, gabardine, drill, some tweeds and many suiting fabrics में। अब बात करते हैं फॉर्मूला की। फॉर्मूला जो डिपिक्ट करता है ट्विल वीव को वो रिसेंबल करता है एक फ्रैक्शन के फॉर्म को। थस थ्री बाय वन रिप्रेजेंट करती है एक ट्विल वीव जिसके अंदर तीन पॉइंट्स के में तो वॉर्प यार्न विजिबल है, आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे तीन डब्बों में वॉर्प यार्न विजिबल है और एक डब्बे में वेफ्ट यार्न विजिबल है। मीन्स ये three into one twill weave है। तो नंबर ऑफ हार्नेसेस अब हमें चाहिए, हम क्या करेंगे, हम इनको काउंट कर लेंगे। Is calculated by adding the numerator and denominator को, दोनों को ऐड कर लेंगे तो हमें पता चल जाएगा हमें कितनी हार्नेस चाहिए। अब यहाँ पे हमारे पास में तीन वॉर्प हैं, एक वेफ्ट है, तो हमें यहाँ पे कितनी टोटल हार्नेसेस चाहिए, चार। Three plus one is equals to four, four harnesses हमें चाहिए। This is equal to the repeat of this weave. Let us now represent a twill weave using a point paper. यहाँ पे three by one twill weave को आप बताया गया है और अगर आप इसको कंटिन्यू करते जाएंगे तो आपको एक डायगोनल पैटर्न मिल जाएगा। While laying the second pick को जब आपने ले करना है, शेडेड एरिया जो है एक ब्लॉक आगे खिसकता जाएगा। या तो आप इसको लेफ्ट में भी खिसका सकते हो या फिर आप राइट में भी खिसका सकते हो। If you continue like this, अगर हम ऐसे ही कंटिन्यू करते जाएंगे तो you would get a point paper diagram हमें मिल जाएगा जिसमें डायगोनल लाइंस होंगी जो कि from bottom to the top right corner move करेंगी और to the top left corner move करेंगी। जो राइट हैंड साइड जाएगा वो राइट हैंड ट्विल वीव होएगी, जो लेफ्ट हैंड साइड जाएगा वो लेफ्ट हैंड ट्विल वीव होएगी। यहाँ पे आप देख सकते हो ये three by one right hand twill weave है क्योंकि ये राइट हैंड की तरफ जा रही है डायरेक्शन में, और यहाँ पे आप देख सकते हो ये three by one left hand twill weave है क्योंकि ये लेफ्ट हैंड की तरफ जा रही है।
अब बात करते हैं it must be remembered कि जो सम है ना न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का वो छः से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। सिंस ट्विल वीव के अंदर मैक्सिमम फ्लोट लेंथ जो है वो थ्री की हो सकती है, but there are many combinations भी होते हैं जो पॉसिबल होते हैं। Two by one twill weave भी हो सकती है, one by two, three by one, one by three, two by two, three by two, two by three and three by three. But ये सिक्स से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मतलब आप थ्री बाई थ्री देख रहे हो तो उसमें three plus three is equals to six है, ये लास्ट नंबर है, इससे ज़्यादा हमें एक्सीड नहीं करना होता है क्योंकि फिर हार्नेसेस और ज़्यादा हो जाती हैं और उससे फिर ट्विल वीव नहीं बनती है। यहाँ पे आप थ्री बाई फोर या थ्री बाई फाइव या फाइव बाई फोर नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारे आप ट्विल Weaves बना सकते हो और नंबर ऑफ हार्नेसेस आप इनको ऐड करोगे तो आपको पता चल जाएंगी। When the number of warp and weft appearing on a fabric, जब नंबर ऑफ वार्प यार्न्स और number of weft yarns equal होते हैं, जैसे टू बाई टू की ट्विल वीव है या थ्री बाई थ्री की ट्विल वीव है, तो उसको हम इवन फेस ट्विल वीव कहते हैं। अगर नंबर जो है वो आगे पीछे हो जाए, like if the number in the formula are unequal, like two by three या वन बाई टू या टू बाई वन हो जाए, तो उसको हम अनइवन ट्विल वीव कहते हैं। It can be further described as, अब इसको हम वॉर्प फेस भी बोल सकते हैं, वेफ्ट फेस भी बोल सकते हैं। वॉर्प फेस में क्या होता है, जब वॉर्प यार्न ज़्यादा होंगे तो वो वॉर्प फेस कहलाएगी, जैसे two by one, three by one. और जब वेफ्ट नंबर ऑफ यार्न ज़्यादा होंगे तो वो वेफ्ट फेस ट्विल वीव कहलाएगी, जैसे one by three, two by three, one by two. जो फैमिली है इरेगुलर ट्विल की वो और भी फर्दर डिवाइडेड है, उसमें डायमंड ट्विल है और कर्व ट्विल है, जिगजैग ट्विल है, हेरिंग बोन ट्विल है, पॉइंटेड ट्विल है। अभी जो हमने ऊपर ट्विल्स के बारे में पढ़ा था ना, वो तो रेगुलर ट्विल्स के बारे में पढ़ा था, और अभी हम इरेगुलर ट्विल्स देख रहे हैं तो उसके अंदर हमारे पास में डायमंड ट्विल है, कर्व ट्विल है, जिगजैग है, हेरिंग बोन है, पॉइंटेड ट्विल है। कॉमनली आपको मेन सूटिंग मटेरियल्स में देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ पे पॉइंट डायग्राम देख लो, ये हमारी हेरिंग बोन ट्विल वीव है, three by three herring bone weave है ये, और ये हमारी पॉइंटेड ट्विल वीव है। अब बात करते हैं सैटिन वीव के बारे में, फिर बात करेंगे सटीन वीव के बारे में, फिर हमारा basic weaves टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। तो सैटिन वीव क्या होते हैं, थर्ड बेसिक वीव है यहाँ पे सैटिन, नोन एज अपने बहुत ही rich sheen and soft handle के लिए जानी जाती है और ये symbol of luxury and femininity भी कंसीडर की जाती है। इसके कुछ साइलेंट फीचर्स हैं। There is a predominance of warp yarns on the surface of the fabric. Predominance of warp yarn होते हैं फैब्रिक के सरफेस पे और ये अपीयर करते हैं कॉन्टिन्यूस लेंथ में, इनको फ्लोट्स भी आप कह सकते हो, और ये टक्ड होते हैं वेफ्ट यार्न के द्वारा। जो डायगोनल होते हैं सैटिन वीव के वो पर्पसफुली इंटरप्टेड किए जाते हैं ताकि हम एक स्मूथ एंड लस्चरस सरफेस को प्रोड्यूस कर सकें। फ्लोट लेंथ यहाँ पे वेरी करती है four to eleven and number of harness satin weave में हमें पाँच से बारह चाहिए होती हैं।
उसके बाद में है सैटिन जो है उसका हाई लस्टर होता है, स्मूथ होते हैं, स्लिपरी फील होती है due to long floats. On the other hand ये जो फ्लोट्स हैं ये स्नैक कर सकते हैं, इनको हम ईजिली पुल कर सकते हैं और मेकिंग सैटिन वीव ये ईजिली पुल जब धागे हो जाते हैं तो फिर जो सैटिन वीव है वो कम ड्यूरेबल हो जाती है, लेस ड्यूरेबल हो जाती है और प्लेन और ट्विल वीव से भी वीकर हो जाती है। सैटिन जो है फाइन करता है wide usage as lining fabric and in saris में आपको ये देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं सटीन वीव की। सटीन वीव जो है ये सैटिन वीव का ही वेरिएशन है। There is a predominance predominance of the weft yarn in the form of floats with very few warp visible. Satin weave में क्या था, वहाँ पे warp yarn ज़्यादा visible थे, weft yarn कम थे। अब जो satin weave है उसमें आपको weft yarn ज़्यादा दिखाई देंगे और warp yarn कम दिखाई देंगे। ये जो डायग्राम आप देख रहे हैं satin weave का है, इसमें आपको weft yarn एक दिख रहा है, warp yarn ज़्यादा दिख रहे हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, satin weave में आपको warp yarn ज़्यादा दिखते हैं और जो हमारा सटीन वीव होता है उसके अंदर आपको जो वेफ्ट यार्न्स हैं वो ज़्यादा दिखेंगे और वॉर्प यार्न कम दिखेंगे। मतलब आप इंटरचेंज कर दोगे जब इस शेडेड पोर्शन को तो आपको सटीन वीव मिल जाएगी। ये हमारी basic weaves कंप्लीट होती हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल नोटिफिकेशन को दबाना ना भूलिएगा।